नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खास रिपोर्ट। यह खास रिपोर्ट एक ऐसे कानून के बारे में है जिस कानून को लेकर लंबे समय से चर्चा रही और दावा किया जाता रहा तमाम राजनीतिक दलों द्वारा कि इसके जरिए दलितों और आदिवासियों पर होने वाले अत्याचार पर नियंत्रण किया जा रहा है। यह रिपोर्ट सिटीजन ऑडिट है पीओए एक्ट का 2021 का, और इसके आंकड़े जो हैं वह खौफनाक हैं। वह बता रहे हैं कि किस तरह से सिर्फ 2021 में दलितों पर 10 लाख से अधिक अत्याचार के मामले हुए और सबसे ज़्यादा अत्याचार 5000 रेप यानी बलात्कार के मामले दर्ज हुए। यह किसी संस्था के आंकड़े नहीं, यह सरकार के आंकड़े हैं जो तमाम सम, समाज सेवी संस्थाओं ने हासिल किए सूचना के अधिकार के जरिए। और यह जो ऑडिट रिपोर्ट है यह खुलासा करती है कि किस तरह से सरकार की पूरी मशीनरी, लोकतंत्र के सारे खंबे, चाहे वह न्यायपालिका हो, कार्यपालिका हो या फिर द ग्रेट ब्यूरोक्रेसी और मीडिया तक, सब खामोश रहे और एक तरह से अत्याचार करने वाली संस्थाओं के साथ और उनको बरी करने वाले लोगों के साथ हाथ मिलाए खड़े रहे। यह रिपोर्ट आज दिल्ली में रिलीज हुई और इस रिपोर्ट के जरिए 2023 में जिस समय चुनाव की तैयारी में देश जा रहा है, पांच विधानसभा के चुनाव हैं, अगले साल लोकसभा के चुनाव हैं, ठीक उस समय दलित और आदिवासियों के बारे में किस तरह से मोदी सरकार ने आंखें बंद कर रखी हैं और एक इम्प्यूनिटी दे रखी है, इस पर एक बड़ा हस्तक्षेप करती है यह अहम रिपोर्ट।
ऐसी रिपोर्ट बहुत ज़रूरी है क्योंकि ज़्यादातर डेटा हमें सरकार से ही मिलती है और सरकार अपना डेटा जो अपने तरीके से निकालते हैं। एक ख़ास बात इस रिपोर्ट में मुझे ये लग रही है कि जो अथॉरिटीज़ है, एडमिनिस्ट्रेशन है, उनकी जिम्मेदारी क्या है, उसको ट्रैक करने के लिए इस एक्ट में बहुत सारी प्रावधान है, लेकिन सरकार उन प्रावधानों को ट्रैक नहीं करते। हमें ऐसा ही मिलता है कि इतना एट्रॉसिटी हुआ, इतना कॉम्पनसेशन हुआ, इतना कन्विक्शन हुआ, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन अथॉरिटी की जिम्मेदारी कैसा हो रहा है, कैसा निर्वहन निर्वहन हो रही है, उसके बारे में हमें पता नहीं है। तो ये रिपोर्ट उस विषय के ऊपर चिन्हित करती है कि अलग-अलग लेवल पर, यूनियन से, स्टेट से, डिस्ट्रिक्ट तक कौन सी अथॉरिटी की क्या जिम्मेदारी है, उनको क्या करना है, साल में कितने बार ट्रैकिंग करना है, कितने बार मीटिंग करना है, वो सब वेरी क्लियरली इस रिपोर्ट में लिखा गया है और वो हमारे लिए बहुत यूज़फुल है।
The cruelty of the forms of the untouchability बहुत ज़्यादा अलग अलग हो गया। आपका पता होगा, एक आदमी अभी आके पेशाब कर, ये क्या बोलना भी,
जो आदिवासी पर पेशाब मध्य प्रदेश की घटना आप बता रहे हैं।
एक आदिवासी पे वहाँ किया, बाद में दूसरा भी दूसरा राज्य पे उत्तर प्रदेश पे कहीं वो दूसरा गठन हो गया। सो ये तो एक न्यू नॉर्मल हो रहा है पेशाब, ये क्या इसका कहाँ कानून बना सकते। सो ये थोड़ा चीज़ों पे सरकार भी एक योजना वो क्लियर आना, वो बोलते हैं ना यूएपीए अनलॉफुल है सारे, ये ही अनलॉफुल मतलब एंटी नेशनल, मतलब नेशन मतलब क्या है, देश का नागरिक ही नेशन है, उनका खिलाफ पेशाब करने वाला का खिलाफ एक लागू करना, उनका कोई प्रोटेक्ट करते हैं उनका राइट्स, उनका खिलाफ डालना, ये सरकार का नीति बन गया। सो सरकार ने उनका नीति बदलना तो ध्यान रखना कहाँ क्या कानून लगाना। दूसरा इम्पोर्टेंट है ये कानून अभी it is not as an document, हम कहीं लाइब्रेरी पे रखो, रेफरेंस करो, रिसर्च।
हाँ, क्योंकि इसमें आरटीआई के थ्रू यानी सूचना के अधिकार के जरिए सारा सरकारी आंकड़ा है कि किस तरह से इस कानून के तहत जो होना चाहिए था, दलितों आदिवासियों को जो सुरक्षा मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली, और एक तरह से जो अत्याचार करने वाले उनको इम्प्यूनिटी मिली है, यानी उनको राजनीतिक वरदहस्त हासिल है।
बट अभी अनदर एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, अभी ये 2021 का पहले का काफ़ी आरटीआई का चीज़ है। अगर दो <laughs> अभी अब 23 का अगर, अगर सोचे तो ये आरटी का जवाब क्या आएगा, वो बोलेगा no data, data not available, उनका नया तरीका। सो नया तरीका से कैसे रणनीति बनाना, ये सारे इधर सामाजिक कार्यकर्ता का नहीं, ये देश का नागरिक का हमारा का सबका एक नया तरीका से लड़ना। दूसरा है ये रिपोर्ट का हमने एक राजनैतिक रूप से कैसे इसका लागू करने के सरकार का हमने इंसेट करना, उनसे डिमांड करना, उनका चैलेंज करना, कहाँ कहाँ चीज़ों पे आना बहुत इंपॉर्टेंट है।
Everything that we have done today is uh, known to the government. 100% of the data is from the government, um, National Crime Records Bureau. 100% of the information that we have is from the state reports to the union government. And shockingly, some of the conclusions that are made today in the uh, annual report of 2021 of the government are the same conclusions that were done in the Ilaya Perumal uh, Commission report on the Untouchability Offences Act in 1969.
Hmm.
So it's not that the government doesn't know. And
मतलब सरकार को पता है कि अपराध आ, कैसे हो रहे हैं और कैसे लोग बच रहे हैं, क्योंकि कन्विक्शन के बारे में यानी आपने वो भी रिपोर्ट में लाए हैं कि लोगों को सजा नहीं मिलती है, लोग फ्री हो जाते हैं।
yes, so uh, impunity has become a design of the department.
So nothing will happen. Even after the Ilaya Perumal report said that these are the officials who are not, uh, not only not helping us, who are preventing us from doing the work. Nothing happened to those officials. Here also we know that uh, no, who are the officials who are not doing the job, who are preventing others from doing the job. Everything is known. It's a ecosystem failure, not the failure of one or the other. And that's why to build it up, we'll need actually um, the remedy in this, I think, would mean much more than just a legal remedy. It will need to be a social remedy in so far as it means uh, social mobilization, so that the all the constituent systems, uh, the legal system, the administrative system, the restorative justice system, all that will need to change.
Uh, so this report, if you see, it has given on all the aspects of the act, every aspect, whether it is prevention of atrocities or uh, how the act is being implemented, the judicial level, the police investigation level, and the cha- the filing of cases level. At all levels, this, uh, this, this uh, data has been analyzed. So in everywhere, it's almost, you know, it's, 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 it's a very low implementation level it is there. And there are states like Uttar Pradesh, which has got the highest incidence of atrocities.
Hmm.
But then there again, even the contingency plan has still not been formulated. That is for the prevention and for the um, action against these kind of atrocities. There is the, every government has to formulate a contingency plan uh, according to this act.
hmm.
But in okay,
Uttar Pradesh में वो प्लान भी नहीं बना कि आप रोकेंगे कैसे अपराध को, जबकि सबसे ज़्यादा अपराध की घटनाएं और ख़ास तौर से बच्चियों के साथ बलात्कार की घटनाएं हैं वहाँ पर।
no, there is no plan. There is, and the acquittal rate is also very low in Uttar Pradesh and in Rajasthan and Madhya Pradesh, which have the highest number of atrocities in the country itself.
hmm. Hmm.
So in every aspect of the act, the act is not being implemented. So what we want to do is now we want to make, see, where the, when we make recommendations, or where are the recommendations going? At filing at RTI level itself, there was such a struggle to get this information and data from the government. So why is this government, why is the government at, at all levels, whether it is the police, the judiciary, at all levels, they are not acting at all on this act.
Hmm.
And we find that, okay, the police, it has always been, the system is like that, and there is very lethargy, and there is apathy, and there is always this, there is a uh, level of corruption.
Hmm.
But even at the judicial level also, it is implemented in such a low level, because there are supposed to be the special public prosecutors, and we have to have exclusive special courts for filing of these, for, uh, for, uh, these cases.
hmm. मतलब न्यायपालिका ने भी निराश किया, न्यायपालिका में भी कोई न्याय नहीं मिला है। Judicial system has not help the to implement this act.
Absolutely not.
ये सब गवर्नमेंट का ही डेटा है, लेकिन ये डेटा लेने के लिए आरटीआई लगाना पड़ता है। गवर्न
और अब तो अब तो आरटीआई के ज़रिए आगे मिलेगा भी नहीं, उनको लग गया कि आपने इतने आंकड़े निकाल लिए।
हाँ जी, अभी आरटीआई को तो पूरा बंद करने के लिए ही तो नया कानून लाया है। तो ये क्या होगा, आदमी लोग को क्या हो रहा है वो पता नहीं चलेगा। गवर्नमेंट का ज़रूरत है कि वो ये सब डेटा उसका वेबसाइट है, गवर्नमेंट बोलता है हम लोग सब डिजिटल हो गया, लेकिन डिजिटल गवर्नमेंट में क्यों ये सब डेटा नहीं देता है, यही हमारा सवाल है। ये डेटा तो सबको मालूम होना चाहिए।
लेकिन ये मान लीजिए कि दलितों और आदिवासी को तो पता है कि अत्याचार उनके ऊपर हो रहा है, इससे क्या बाकी समाज, आप इस रिपोर्ट आगे कहाँ जाएगी?
एक तो हम लोग यूनियन गवर्नमेंट को मांगेंगे कि इसको पूरा रिकमेंडेशन जो दिया है, जैसे इस कानून का बारे में पूरा आदमी को पता चलना चाहिए, जुडिशियरी को, पुलिस को, और इसमें कानून में जो दिया है इसको इम्प्लीमेंट करना है। सेकंड, बहुत स्टेट में ये रिपोर्ट बोलता है कि सिर्फ 12% state level vigilance monitoring committee एक है, वो साल में एक बार।
तो आपको लगता है कि आपको लगता है कि जो रिकमेंडेशंस हैं उसको लेकर एक आप लोग दबाव बना सकते हैं सरकार पे?
जरूर, अभी तो इस मीटिंग में बीस से ज़्यादा स्टेट से आदमी लोग आया है। इस रिपोर्ट को लेके स्टेट में भी जाएंगे और इसके बारे में पत्रिकाकार को बात साथ बात करेंगे, पूरा सिविल सोसाइटी का साथ बात करेंगे और इस कानून को इम्प्लीमेंट करने के लिए पूरा देश में अगर ज़रूरत है तो लड़ने के लिए भी आदमी लोग तैयार हैं।
जी,
ये report mainly says the status of jawabdari of the officers in fulfilling their responsibilities under the Act. It completely says with their information only, not even 5% of their responsibility they have done. It very clearly says. And there will not be any answer from the officers who are jawabdari to this. That is a major thing it's going to bring. And even the political parties and the chief ministers of the states also, <clears throat> it is looked at their performance and their responsibility in fulfilling the their duties under the act. If they are really concerned about the people, Dalit and their rights, and that to stop the atrocities, to prevent the atrocities, the, the data should come into the report, but they do not have that kind of data with them. They,
तो आपको लगता है कि इससे एक जवाबदेही बनेगी और उससे लोग पूछेंगे सवाल?
yes, yes, definitely. So they, it's will everybody will question who takes this report. Uh, they will question the um, Government, the uh, concerned uh, officers, and the, they will ask why it is not conducted. So what is the injustice done to us apart from such a uh, act is there?
Ji.
So already in the society we are getting the injustice, but again this is nothing but another injustice.
Ji.
So who will take action on such kind of officers who have not fulfilled their responsibilities?
यह रिपोर्ट कार्ड, यह जो सीटिजन ऑडिट है, दरअसल यह ऑडिट है मोदी सरकार का। और मोदी सरकार जिस तरह से 2014 से लेकर 2021 के बीच दलितों और आदिवासियों को झुंझुना पकड़ा रही थी, उसका खुलासा करती है, उसका पर्दाफाश करती है, क्योंकि इससे पता चलता है कि सिर्फ एक साल में अगर 5000 बलात्कार हो रहे हैं, बच्चियां असुरक्षित हैं, तो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का नारा कहाँ गया? और दलित आदिवासियों के बारे में पैर धोने वाले प्रधानमंत्री इन तमाम अपराधों पर चुप क्यों हैं? यह एक बहुत बड़ा सवाल है। अब देखना यह होगा कि इन चुनावों में, लोकसभा चुनाव में क्या दलित आदिवासी समाज इसे एक राजनीतिक मुद्दे में तब्दील कर पाता है, क्योंकि एक बात जो उभर कर सामने आई, हर एक ने कहा कि जिस तरह से मनुवादी व्यवस्था दोबारा थोपी जा रही है, वह दलित आदिवासी के लिए तो खतरनाक है ही, भारतीय लोकतंत्र के लिए भी खतरनाक है। शुक्रिया।